कर दोस्तों मैं रागोप्ता फिनिक्स एकड़मी पर आपका स्वागत करता हूं जज़गी आप लोग पढ़ा रहे हम लोग हम से बारत का बुगोल बिश्व का बुगोल प्राचीत यास एवं साइन्स तो आज मैं आपके लिए लेक्चर जो लेकर आया हूं वो लाया हूं प्राचीत यास से 25 कोचन की सीरीज कर वाई और मैं इससे वादा करता हूं कि जो भी आप कोचन सीरीज कुप सारी में करवा दूंगा अगर यह आप कंप्लेट कर लेंगे किसी भी एक्जाम में आपको कोई भी दिकत नहीं होने वाली है तो आज मैं जो आपको कराओंगा भूगोल से संबंदित में प्रेशन जो आपके प्रेशन होंगे और फिरा आपको मिल जागा और सबसे पहले मैं एक बात बता दूँ आपको अगर आप चैनल पे नहीं है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो अगर आपको पसंद आ रही है तो लाइक करना और सेहर कर देना दूसरी चीज में एक बात और कर लो आप लोग को सिर्म मैंने जब सीरीज करवाई थी कोच्छन की तब मैंने कहा था उसमें कमेंट लिखके बताना किसके कितने कोच्छन सही हुए आप वीडियो देख रहे हैं तो जरूर कमेंट करिए वरना वीडियो देखिए जो काम करिए परफेक्ट से कसाथ करिए कोई भी उसमें लापर रही ना वरती है चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग भूगोल से सम्मंदित जो टॉप 20 कोच्छन से तो पूरे देखने क्या है ताला कोच्छन जो आपकी स्क्रिंग पर है भारप में सबसे पहले जयम अंडल अर्चिच्छत के से घोसित किया गया ठीक है तो भारप में सबसे पहले जयम अंडल अर्चिच्छत के से घोसित किया गया आपसें आपके पास नेल गिरी नेल के दूसरा आपसें नंदा देवी नंदा देवी तीसरा आपके पास है नोकरिक नोकरिक और चौता आपके पास है सुंदरबन सुन्दरवन चार अपसम आपके पास हैं आपको पताना पहला फर्स्ट बाइस पर रिजर्व इन इंडिया किसे घोसित किया गया तो फर्स बाइस पर रिजर्व इन इंडिया कौन सा है वो है निलगिरी कब घोसित किया गया इसको 1986 में और नीलगीरी परोथ कहां पर है तो नीलगीरी परोथ है तेमिलनाडू कि लेखे बाद बेटा फिर आगे बाद देखते हैं लोग जो अगला अप्सन आपके पास है नंदा देवी नंदा रेदी को भी जय मंडला रची छो चेत्र यह बाद पर घोसित क्या गया इसको कब घोसित क्या गया है इसको घोसित क्या गया है 1988 में और यह घोसित को हम करता है इन इसको दारा फिर 1988 में एक और घोसित क्या गया है नोकरेक नोकरेक वह 1988 कुल मिलाग कह सकते हैं कि दोनों यह उनिस तॉटाजम 1996 में ये तो नीन की तेमिल नादुर में नंदा दिभी का आपने नंदा दिभी ये उत्रा खंड कहां पर बटा उत्रा खंड में नोकरेक कहां पर बटा नो करेंगे मेगाले में के लिए में करेंगे बात करते हैं सुन्दरवन सुन्दरवन जो है इसको जर्मिडर लार्ची चेट गोसे गया सुन्दरवन जो वर्ल्ड लार्जेश्ट डेल्टा बिश का सबसे बड़ा डेल्टा कहों सा है सुन्दरवन का डेल्टा इसको जामड़ादार चीज़ इसका गोसित गया 1989 में अब 1989 में सुन्दरवन के साथ साथ तीन और स्थल थे जिनको बाइस पर रिज़र के अंदर गोसित किया गया इंडिया में वो देखते हैं कौन गौन से हैं तो 1989 में एक ता मानस मानस कहां पढ़ता है मानस पढ़ता असम में असम यह मानस राष्ट की उध्यान है यह असम में एक अगला देखते हैं कौन से अगला है ग्रेड निकोबार ग्रेड निकोबार ग्रेड निकोबार में कैवी सेचता है भारप को जो अंतिन बिंदु इंद्रा पॉइंट चाहे इंद्रा पॉइंट कहलो चाहे पार्संट बिंदु कहलो वह कहां पे स्थित है ग्रेड निकुबार में स्थित है क्लियर अथ तीसरा तीन आपको पता चल गहें उन्हें सुनासी में 44 कौशा है चौट से मैं मनार की खाड़ी तो मनार खाड़ी मनार खाड़ी की नख़ोजव के बीच Auch के बीच में तो पहले जोसित किसे गया गया नेलगीरी को जो तमिल नाडू में स्थिद है उसके अलावा जो आपको आप्षम मिले वह भी मैंने आपको कंटर्म करा दिये दूसरी जी आप सोच रहा हूंगे कि सर यह भी क्यों आपने बताए मैंने यह इसलिए बताए कि कुछ नहीं आप बता सकते पूछा जा सकता है कि ग्रेट निकोबार कहां पर है तो जो आर्णवान पर अंतिम नीकोबार वह भारत तोантि मना, पॉइंड निकोबार नहीं इस्तिद है Azam N 근데 state पर लोग जो नेक्ट नाता है तो इसी तरह आपको तैयरी करने इसी तरह प्रश्चन आपको हल करने लेकिन आप लोगा हमें बताएं कीमेंट करके कितने आपको कोचन सही हुए अब आगे बात करतेемся कि दुसरा कोचन है दूसरा कोचन आपके स्किन पे राव सOR कर्मेंशन किस सम्मेन्दित है किस सम्मेन्दित है पहला आपके पास ओन जी कमेशन तो राम सर्शमेलेंड समधित है वह समधित है वैट लैंड से अब बात आती है ये वैट लैंड समधित है आर्द भूमी से तो आर्द भूमी यह समयलन हुआ कबता राम सर राम सर समयलन हुआ करता तो राम सर समयलन जो हुआ था वो हुआ था दो फ़रोरी 1971 को तो इसलिए एक पेपर में और कोचन si बनता है विश्य आर्द भूमी दिवस का मना है था World Wetland Day विस्व आर्ग भूमी दिवस कम गाता है तो दो फरोरी को ये भी आप बता सकते हो दूसरा कोछने अपर आता है रामसर किस सहर का नाम है तो याद रहना इरान का एक सिटी है क्या नाम है उसका इरान का एक सहर है जिसका नाम है रामसर आप आसानी से इसको बता सकते हो अब आपके सामने है तो आपको पता चल गया रामसर समेलन सम्मंदित है किसे Wetland सन्यचर से अब इन पर आपके सामने आपसन है पहला आपसन है वन जीव सन्यचर वाई नाइट सेंचुरी उसका किस सन्यचर में सम्मंदित है तो मखरमस समंदित है आपको बहुत अख्श्द्या से याद हो गया होगा अब आगे बाद करते हैं लोग तीसरा को जो आपकी स्किन पे है निम्न लिकित में से कौन सा नेशनल पार्क मगर मच्छ के लिए प्रसिद्ध है आप समय गिल्राश्टी उद्यान, काजी रंगा, केवला दो, माउंट हैरियट तो याद रखना मगर मच्छ के लिए जो प्रसिद्ध है, वो प्रसिद्ध है माउंट हैरियट और माउंट हैरियट कहाँ पर है, तो याद रखना माउंट हैरियट आपका है अन्नमान एंड निकोबार दीप समू में अन्नमान एंड निकोबार दीप समू में कि लिए रोगे अब यहीं पर बात आती है मांट हैर्य तो प्रसिद्ध हो गया किसके लिए मगर मच्छ के लिए अड़ा निकुबार में आपसन आपका गिर गिर कहां पर है तो गिर है गुजरात में अगिर किसके लिए प्रसिद्ध है तो या रखना एसियन लायन एसियन लायन एसियन लायन एसियाई सेरो के लिए कौन सा प्रसिद्ध है तो गिर राश्टू दें प्रसिद्ध है अगला अपसन आपके पास है वो है काजी रंगा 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 है काजी रंग कहां पर केवला देविटा है भरतपूर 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 जिला का नाम है और यह कहां पढ़ता है यह पढ़ता है राजस्तान में और यह किसके लिए प्रसिद है साइबेरियाई सारस के लिए साइबेरियाई क्रेन के लिए हम जो एक कोचिन आप से करा रहा है और एक कोचिन के साथ इतने कोचिन बनना है कि आप आसानी से बहुत ही कम समय में इन कोचिन्स के माध़न से जोगर्फी के बहुत नस्दिक जा सकते हैं जिनका पेपर पास लगा होगा और जिनको प्रैक्टिस करनी है जोगर्फी में आसानी से आप लोग ये पूरा कवर कर सकते हैं आगे बात करते हैं लोग चार नमर कोचिन आपकी स्क्रीन पे जो आया है वो दिखते हैं के कौन सा नेशनल पार्क मद्ध प्रदेश में नहीं स्तित है आपसन है मादो, पन्ना, पंचमडी, मेलगाट सब को पता होगा मेलगाट जो है मेलगाट जो नेशनल पार्क है ये स्तित है महाराष्ट में कहां पर स्तित है महाराष्ट में और यहाँ पर जो आपसन है पन्ना, मादो और पंचमडी ये कहां पर स्थित हैं ये स्थित हैं MP में MP के और देख लेते क्या क्या है MP में याद रखना सत्पुडा पाड़ी हमी है सत्पुडा और काना राष्ट्य उध्यान कहां पर है ये भी आपके MP में है और MP में एक है जिसका नाम है पेंच और पेंच ऐसा राष्टी उध्यान है जो MP प्लस महाराष्ट दो राज्यों की सीमा पर इस्तित थे और याद रहना कम हिस्सा पेंच का कम हिस्सा कहां पर बढ़ता है महाराष्ट में इसी लिए भारत का सबसे छोटा राष्टिय। थैन। भारत का सबसे छोटा राष्टिय। कौन सा? पेच कहा का वाला पेच है? महराष्ट सबसे छोटा नैशनल्स भारक फिर बेट नैशनल्स बात करते हैं लोग चार कोच्चन हमने कंप्लीट करें बहुत अच्छे से नेश पोचन है कॉंकर तट कहां से कहां तक फैला हुआ है आपके अपसन है गोवा से कोची, गोवा से दमन गोवा से दीव, गोवा से मुंबई आपको इसकिन पर दिख रहे होंगे तो अब कॉंकर तट कहां से कहां तक फैला है तो यागरना 760 किलोमेटर एक आता है कौंकल कर रेले कहां से कहां तक है तो यागरना रोहाटू मंगलावर रोहाटू मंगलावर तक फैला हुआ है इसको भी आप आसानी से बता सकते हैं नेट्स कोचन 6 नम्मर है भारत की किस राज्जी की सीमा नेपाल भूटान तथा चीन तीन दिसों से मिलती है आपसर है अणाचे पदेश, मेगाले, पच्चिम मंगाल और सिक्किम में तो आप बता सकते हो कौन सा ऐसा राज्जी जो तीन ओर से घिरा हुआ है नेपाल भूटान और चीन से तो सिक्किम ऐसा राज्जी जब आप मैप देखोंगे अच्छे से तो छे नम्मर का कोच्चन सही एंसर है वो क्या है? वो है सिक्किम आसानी साथ बता सकते हो ठीक है? तो मैप से नार्मल सा कोच्चन है भारत का पहला ऐसा राज्जी जो जैव कार्बनिक घुसित किया गया है कौन सा? सिक्किम आगे साथ नम्मर को चन देखते हैं लोग तमिल्नादुवा आंध प्रदेश के तट का कहना हम है कोरो मंडल तट, मालावार तट उत्री सरकार तट और कोंकर तट ठीक है? तो बात आई है कि जो यह वाला तट है, तमिल्नादु का तट इस वाले तट कोंम लोग क्या बोलते हैं? इस वाले तट कोंम लोग बोलते हैं कोरो मंडल तट और यह भारत की जोगोले पहली युनिटीक पूरा पढ़ा है आप में जसको जो नया आरा, जसको लगषा है सब चीज़े पढ़ा नहीं है, आप लोग प्लेलिश्ट ही जाएए, इंडियन जोगरफी, वर्ड जोगरफी, एक एक लेक्चर देड़ा ही जाए, सब कुछ आपको समझना आजाएगा, इधा पढ़ता है राज्य केरल, केरल के तट को हम लोग बोलते हैं, माला भार तट, अ पुत्री सरकार तट अगला अपसन आपके पास आया है वो आया है कोंकर तट अभी अब आपके बताया है गोवा से दमन थका फैला हुआ तट है कि लिए बाद ये गोवा के में रूप से तट को क्या हम लोग नाम बोलते हैं पच्चवी तट को जो इसते तह उसको बोलते हैं कोंकर तट साथ कोंचन हमने आपके बहुत अच्छे से कंप्लेट करा दिये अब बात करते हैं आठ नमर कोंचन की आठ नमर कोंचन आपके इस्क्रीन पर जो आ रहा है वो देखते हैं क्या आ रहा निम्मे में से कौन सा धर्रा अनाचल प्रदेस में इस्तित नहीं है यांग्याप और दिफू अनाच्य प्रदिस में इस्तित्धर्र हैं मैंने दर्रों के लिए एक पूरी अलग से वीडियो बनाई हुई है तो आपको पता होना चाहिए आठ डंबर को अच्छन में क्या कौन सा अपसंग सही है अपसंग फोर्द सही है जो जिसका नाम है आगिल दर्रा आगिल दर्रा किस राज में तो आगिल दर्रा याद रगना आगिल दर्रा कहां पे इस्तित है आगिल दर्रा इस्तित है जम्मू एंड कस्मेर में तो यांग्याप बोमिडेला दिफू ये कहां पे हैं ये हैं सारे आपके अनाच्य प्रदिस में इनी में से एक दर्र जो नाम है जिसका नाम है यांग्याब धर्रा यांग्याब दर्रे से ही यांग्याब पास से ही भारत में ब्रह्मपुत्र नदी का प्रवेस है भारत में ब्रह्मपुत्र नदी का प्रवेस है क्लियर बात भारत और चीन की बीच में जो दर्रा पढ़ता है यह अंग्याद दर्रा ही पढ़ता है अच्छे प्रदेश में इस्तित तो याद रहना अच्छे से आगे बात करते हैं नौ नम्मर को चन तोगुब दर्रा भारत को किस देश के साथ जोड़ता है तोगुब दर्रा भारत को किस देश के साथ जोड़ता है आपसाने आपके पास चीन, पाकिस्तान, म्यामार, बांगला देश आप आसानी से बता सकते हो जो तोगुब दर्रा है तोगुब पास वो जो उड़ता है इंडिया प्लस में अमार एक ही प्रवाद करें विदेशी दर्रों में जिसका नामा खैबर खैबर दर्रा ऐसा दर्रा है जहां से आर रे लोग कहां एते आर रे लोग भारत में आये थे आरे कहा आए थे आरे भारत आए थे कौन से दर रिस ख्कैबर ख्कैबर गरा प्रिजेंट टायम में किसके किसके वीचे तो याद रहना पाकिस्तान प्लस अफगानिस्तान क्लेरों की लगड़ आगे वेटा दिखते हैं आगे हम लोग दिखते हैं तो आगे देखते हैं कौन से नम्मर को चन है आगे हैं 10 नम्मर को चन स्यूसा मुद्रम जल पर पाज किस नदी पर इस्तित है 10 नम्मर आपसन है आपके बास नर्मदा नदी, सरावती, कावेरी और स्वारे रेखा ठीक है तो आपको पता होना चाहिए स्यूसा मुद्रम जल पर पाज किस नदी पर इस्तित है सबको पता होना चाहिए स्यूसा मुद्रम जल पर पाज किस नदी पर तो याद रगना आपके आपसन है नर्मदा नदी और फिर उसके बाद है सरावती और फिर उसके बाद है कावेरी और कावेरी के बाद है सौना रेखा तो सिवसमुद्रम जलप्रपात जो है कावेरी परिस्तित है और सिवसमुद्रम जलप्रपात कहां परिस्तित है वो है करनाटक कहां पर बढ़ा करनाटक में दूसरी बात भारत का सबसे चौड़ा जलप्रपात सबसे चोड़ा जल प्रपात कौँ सा है सुसमुद्रम अब बात आईए नर्मदा तो नर्मदा से दो जल प्रपात दार रहना वाटर फाल एक याद रखना कपिन धारा जल प्रपात और कपिन धारा के साथ साथ एक याद रखना आप लोग धुआधार दुमादार और दोनों कहां पर इस्तित हैं आप आसानिस बता सकते हैं मद्ध पर्देश में कि लेगों के बात आगे बात करते हैं वेटा सरावत्थी सरावत्थी से एक जल्परपाद याद रहना जोग गरसुपा जो भारत का सबसे उंचा जल्परपाद है जोग घरसुपा को इम लोग दूसरा नाम दिते हैं जिसको बोलते हैं महाटमा गाणधी जल्परपाद है किजन अधी पर इस्तित्ष सरावत्थी और ए भी कहां इस्तित्ष यह is अपर नाटग में बारत का सबसे उंचा जलपरपाद और अगर कभी कुंची कल आ जाता है तो कुंची कल को पहले प्रिफरेंस देते हैं और जोग गर्सक्पा को बाद में देते हैं बात आईए सौने रेखा न दी तो सौने रेखा पर इस्तित है जलपरपाद जिसका नाम है हुंडरू जो 36 गौलो जहार खंड की सीमा पर इस्थित है इतनी बात उम्मिद करते हैं आप लोगों को समझ में आगए होगी तो इस तरह हमें 10 कोचन कंप्लीट हो गए हैं अब बात करते हैं अब बात करते हैं 11 नमर कोचन की तो 11 नमर कोचनार की स्किंट है दिस सुप्रसिद्ध खारे पानी की जील किस राज में है कौन से जील की बात कर रहा है सामबर जील सामबर जील जो है खारे पानी की जील किस राज में आप से आपके पास है राजस्तान, महाराष्ट, जम्मू कस्मीर और केरल ठीक है देखते हम लोग तो सामर जील देखते किस राज में तो सामर जील है राजस्थान में किस राज जोड़ा राजस्थान में के लिए राजस्थान में और राजस्थान में सामर है और पुसकर जील है और राज समन जैसमन जील है सब कहा है सब है राजस्थान में खारे पानी की सबसे वड़ी जील है भारत की सामर जील राजस्तान में अब इस बात आए कि खारे पानी की सबसे वड़ी तटी जील कौन से है तो तटी जील मलत जो तट के किनारे इस्तित है तो तट के किनारे कौन से जील है ये चिलका जील तो खारे पानी की सबसे वड़ी त्ती जील है चिलका झील का हमने बिटा उड़िषा बात करते हैं दूसरा अपसं मेहां पे है महाराश्ट तो यार रखना महाराश्ट में एक जील इस्टिद है जिसका नम है लोनार कहा नम पर लोनार जील और लोनार जील ऐसी जील है जो भारत की एक मात जील जो जौला मुकी परवत से निर्मित हुई है किस से जौला मुकी उद्गार से जौला मुकी उद्गार से निर्मित हुई है लोनार जील महराष्ट की अगला अपसना आपके सामने है जम्मू एंकस्मेर जम्मू कस्मेर में पता होना चाहिए आपको एक है डल जील जो जम्मू कस्मेर के सबसे बड़ी जील है और स्रीनगर की और एक है उलर जील तो पूरे जम्मू है भारत की सबसे बड़ी जील है सबसे बड़ी जील एक आलडिन तो एरिया में उलरी है और उलर का यार रहना जील सबसे बड़ी जील कौन से पड़ा वो है उनर जील कहाँ पे जम्मो कस्मीर में आगे करल के और जम्मो कस्मीर नहीं नागिंद जील और देटेरहें कौन-कौन से जील एक है पेरियाग और एक है अश्टमूडी जील और एक है वेबा नटील वेबा नटील तो ये सारी जीले कहां पर इस्तित हैं ये सारी जीले हैं केरल में इस्तित अब आगे अम लोग बात करते हैं अगला गोचन बटा 12 नमबर बारा नमर को चाहां से हमने के स्क्रीन में नीरी का मुख्यले कहां पे है तो नीरी का मुख्यले कहां पे है तो नीरी का मुख्यले आपसन है जादू गोडा करनाल नागपुर सिमला ठीक है तो पहला आपसन है जादू गोडा दूसरा है करनाल और तीसरा आपसन है नागपु और चौता अफसन है सिम्ला एक चीज यार रहना है आप से पूछा क्या है नीरी नीरी का मुखेल है नागपुर में के लिए रबाद नीरी क्या होता है नीरी होता है National Environment Engineering Research Institute के लिए रबाद इसका मुखेल है नागपुर महाराष्ट में करनाल सब्दा है करनाल में एक ची खेल है जिसका नाम है केंद्री डेरी अनुसंदान केंद्री डेरी रिसर्स सिंटर कहां पर अनुसंदान केंद्र तो केंद्री डेरी अनुसंदान केंद्र है ये करनाल हरियारा में हरियारा में के लिए रबाद करते हैं जादू गोड़ा जादू गोड़ा में केंद्री इ स्लमा में क्या है किम दREE आलु सोहञ्ट्प संस्थान कें द्री आलु सोहञद है आप अप्छी से पूछ挑 आ प्राइए ऊधिसे अगले कोछल इसे अगर प्राक्ठीस कर रहे हैं हमनें तो है इस है आपको 400-500 कोचन बुरे आसानी से याद हो जाएंगे आगे बिटाम लोग बात करते हैं आगे आगना कोचन जो जाएगा आपकी स्क्रिम पर 13 नमबर गंगा नदी को बांगला देश में किस नाम से जाना देता है आप समय पदमा, जमुना, नेगना और सांपो, खिलियर हो कि बात तो गंगा नदी को बांगला देश में तो पता हो नची आपको ये गंगा नदी बहे गई गंगा नदी और ये क्या है ये वाला एरिया पूरा क्या है बांगला देश का बांगला देश का गंगा नदी जैसे ही बांगला तेसमें प्रेश करती वहाँ पर उसको बोला क्या देता है वहाँ पर बोला क्या देता है पदमा तो आसानी से आपको कोचन क्लियर हो गया कि गंगा नदी को बांगला तेसमें क्या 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 पदमा अब यह बात समस्तर और अफसन देखत एक यहां पर स्थित्पा मांसरोर जील है तिबबत में मांसरोर जील से एक नदी निकल के आती है जिसका नाम है ब्रह्मपुत्र ब्रह्म पुत्र जब टिब्बत में होती है तो ब्रह्म पुत्र को टिब्बत में बोलते हैं सांगपो क्या बहुते हैं सांगपो कहां पे टिब्बत में आगे बात करते हैं जब ब्रह्म पुत्र बांगला देस में आती तो वेटा उसको क्या बोलते हैं बांगला देस में उस कोपली लोहित कोपली लोहित मानस किसकी साहिक नदिया है ठीक है आप समय गंड़ कोपली लोहित मानस किसकी साहिक नदिया है ठीक है बाहर से आकर भारत के बाहर से आकर भारत में बहने वाली सबसे लंबी नदिया कौनसी है ब्रह्मपुत्र याद ब्रह्मपुत्र कोशी का तो पता है को बियार का सोब बोलते हैं और गंड़ा की साहिक नदी पता ही होगी यह मुना मोस्ट इंपॉर्टेंट है गंड़ा में एक नदी मिलती है कि दच्छर वारत दच्छर से आकर भारत गंड़ा में लाली एब माज नदी सोन नदी आसानी साब बता सकते हो नेस बेगा कोशन देखते हैं पंदरा नमर कोशन आपके स्किंत है कौन से नदी उरीसा में अपना देल्टा बनाती है आप समय गोदावरी म महा नदी नरमदा ऑती वारीसा में सब से प्रमून नदी वहते है उसका नाम है महा नदी अब महानदी खाश बनाती एक सैरख कर भी साकर यसका नमर कटक महा पिए परियोजने प्रियोजने जिसका नाम है टिकरा पारा तिकरा पारा तो इतनी चीजे आप याद रखोगे कौन से नदी और इसा में डेल्टा बनाती है तो बनाती है महान अधी पर दो प्रमुक परियोजने मैंने बताई आपको एक बताई हिरा कुन बांध और बताई तिक्रा पाहा दूसरी चीजे में बताई महान अधी पर एक साहर इस्तित है जिसका नाम है कंड Jaco भाज़ करती है अगला कोची चीजे बताई अधी पर दूसरा अपके पास और तीसरा अपके पास केरल और चौता हवसे नहीं सिपगान इणमान खिंगाल तो बात कहलँ है सिवरा tactile नहीं लीगरी पालिया भी अबात कर लेते राजस्तान में राजस्तान में एक परवत इस थे थे सब को पता होना चाहिए कौन सा परवत है विटा अरावली परवत की सबसे उची चोटी कौन से विटा सबसे उची चोटी है गुरु सिखर कौन सी है गुरु सिखर नेस बात करते है केरल में केरल में याद रखन या काड़ों पाड़ी है कहा पाई आती है केरल में अब बात है अन्दमान निकोबार में तो अन्दमान निकोबार में एक पाड़िस चोटी है पाड़िस ते जिसका नाम है सैडल पीक क्या नमर बढ़ा सैडल पीक तो आसानी साथ इसको भी बता सकते नेक्स कोचन हम लोग द दादीबी तो सबको पता होगा दक्षिड भारत चाय कहे दे चाय प्रादीपी भारत कहे दे प्रादीपी पठार कहे दे कहने मलब साउथ जो है भारत को जो साउथन पार्ट है वो तीन और जल से घिरा है इसी लिए उसको में लोग प्रादीप की संगा देते हैं और कोई इस सबसे उची चोटी अनाई मुडी अनाई मुडी बता सकते हो अब बात आपसा नहीं आपका एक केटू गाडविन आश्टिन केटू गाडविन आश्टिन तो केटू गाडविन आश्टिन केटू गाडविन आश्टिन पूरे भारत की सबसे उची चोटी भारत की सबसे उची जोटी कौन सी केट्टू गाडविन आश्टिन बात करते हैं केट्टू गाडविन आश्टिन के उचाई कित्ती है तो आसानी साब बता सकते हो 80611 सब्सक्राइब गार्टव। अब आसानी प्रेस्ताएं अच्छे सी प्रशने सौलो कर सकते हैं बहुत ही बिना दिक्कत के बड़े आसानी से पूरी बुगोल बहुत आसानी से आप सीख जाएंगे अगला कोचन बिटा अगला कोचन आपकी स्किन पे है स्वतंत्र भारत की पहली बहुत देशी परियोजना कौन सी है अपसन है आपके सामने दामोदर घाटी परियोजना तिलया परियोजना हीरापन परियोजना भागडा नागल परियोजना तो स्वतंत्र वारत की जो पहली परियोजना है वो है कौन सी दामोदर घाटी परियोजना और दामोदर गाटी परियोजना कर स्टाइट के यही नाइंटीम फोटी एक पे मैफ बाग जी पे करते हैं तिलया परियोजना दामोदर गाटी दामोदर रिवर पे होगी तिलया परियोजना देख लेते हैं कौन सी नदी पर है बंगाल का सोक बोलते हैं दामोधर को बंगाल का सोक किसको बोलते हैं दामोधर को बियार को सोक किसको बोलते हैं कोसी को नेश ट्रीम पर बात आया आता है हीरा कुन हीरा कुन पहले ही बता दिया हीरा कुन जो परिजना बांद है वो भारत का सबसे लंबा बांद है फिर नेश बात आईए वो कौन सी है ये भागटा नागल तो भागटा नागल कहां पे है भागटा नागल पता होना चाहिए है पंजाब में और किस नदी पे है तो पता होना चाहिए सतला जिवर पे और भारत का सबसे उचा गुरुत्वी बाहाँ में भारत का सबसे उचा गुरुत्वी डैन कौन सा है तो वो हिराप होंगे next question बीटा बात करते हैं लोग 19 number question 19 number question आपके screen पर लगा हुआ है जाड़ों के समय में भारत में सबसे ज़रा वर्षा पूरब में राज्य जिसका नाम है केरल और ये पूरब में राज्य जिसका नाम है तमिल नाडू मैंने बतायागा जो भारत में मानसून आता है वो कौन सी इद्धिसा से आते हैं वो आता है साउथ वेस्ट से साउथ वेस्ट से आता है सबसे पहले कहां पहुंचता है सबसे पहले पहुंचता है केरल पे केरल में वर्षा करता है ये कब आता है जून का पहला सब्ता होता है ये केरल में सबसे पहले प्रेश करता है केरल में ही सबसे अदा वर्षा करता है सबसे पहले दूसरी बात जून के पहले सब्ता में आता है अगर नहीं बात आजा है कौन से तट पर सबसे पहले वर्षा होती कि यहाँ रगना माला बार थट पहें, इसलिए पेपर में आता है कि गारो खासी जहनतिया जन जाती कहां पे मेघाले में, तो यह मानसुन पूरा ऐसे ऐसे चला जाता है तो यहां पे गारो खासी जहनतिया पहाली की बिस्षिता मैंने बताई थी, ये पारिया जो तीन और से घिरी हुई है इन में जब मानसुन जाएगा जिस रास्ते से उसी रास्ते से वो वापस आएगा तो जब उसी रास्ते से वो वापस आएगा तो इसी तारएं यहां पर टकरा कि सबस्यादा वरसा हो जाती तुम मेगाले का कोचिंगय बनता मेगाले में एक सहर स्थितज आप नाम है मासी नाम इसी ने सबसे ज़्यादा भारत में वरसा कहा हूँ कि मासी नाम मेगाले सबसे पहले मानसुन ना था केरल में अब यहीं मानसुन जब लौटता आए इदर से तो तमिनलादू के कोरो मंडल तत पर वर्षा करा देता है चाहे तमिनलादू करे लो चाहे कोरो मंडल घय लो और चाहे इसको आप लोटे मांसून के दो चैनार्थिष्ट, उत्तरपूरब, दिसावाला मान सुन गएदो तो आपके अब 19 कोच्चन बहुत आसानी से कंप्लीट हो गए 19 कोच्चन हम उम्मीद करते हैं आप लग सीखे होंगे अब जो आज हमारी टॉप 30 कोच्चन का लाज कोच्चन है भूगल में वो दिखते का है भारत का सबसे उचा प्लीटू, पठार कौन सा है आप समयार के बास दक्कन, लगदाग, पामीर, तिबब, ठीक है तो सबसे उचा पठार कौन सा है लगदाग आगे बात करते हैं दक्कन, दक्कन का है यह हो गया सबसे उचा पठार बारत का दक्कन के है सबसे बड़ा पठार बड़ा पठार हो कहाँ का इंडिया का फिर आपसन में आपके बास पामीर पामीर के बाद एक आपसन में तिबबत तो पामीर या दरना सबसे उचा पठार बिस्टो का कौन सा है 20 सुका पठार सबसे उंचा तो कौन सा है पामीर नेज़ बात करते हैं तिबब 20 सुका पठार सबसे बड़ा कौन सा है 20 सुका पठार सबसे बड़ा तो सबसे बड़ा कौन सा पठार तिबब आप इसको आसानी से बता सकते हैं के लिए वगल आज आज आपके 20 कोच्चं, Top 20 कोच्चं, जोगर्फिय ने मैंने कराएं, अब उम्रीब करते हैं आप लोगों को 20 कोच्चं में कमेंट जरूर करना है, कितने कोच्चंस आपके सही हुए, और अगर आप कमेंट करेंगे, तो हमें पता होगा कि हम सही महनद कर र यहाँ आप कर दीजिए कि मेरे इतने कोचन सही हुए और वे सीरीज चले सीरीज ना चल लिए तो आप पढ़के चले जाए यह कोई दिक्कत नहीं ठीक है अब हम आप लोगों से मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ अब मैं आपको सब कुछ कांटीनिर करा हुआ अब इस कोच करना बिल्कुल न भूले और सब्सक्राइब के बदब में बैल आइकन दवाना बिल्कुल न भूले जिसके हमेशा आपको नोटिविकेशन सबसे पहले फिनिक्स एकडमी पे प्राप्त हो धन्यवाद्ट